नमस्कार, मैं हूं सोमेश ढाका और आप देख रहे हैं VTS live news. और लगातार आपको हम अभी तक चुनावी हलचलों से वाकिफ कराते आ रहे हैं। तो चुनाव खत्म हो चुके हैं, सारी चीज़ें पूरी हो चुकी हैं, सरकार बन गई है और बीजेपी एक बार दोबारा से सरकार हासिल करने में कामयाब रही है, दोबारा सरकार बना चुकी है। हालांकि पूरा बहुमत नहीं मिला, लेकिन फिर भी किसी न किसी तरीके से कहीं जजपा का साथ लेकर के उन्होंने सरकार बना ली है। और आज हमने सोचा कि क्यों ना जब सरकार बना चुकी है बीजेपी तो उसके बाद क्यों ना जो सरकार का जो विकास कार्य है वो दिखाया जाए। तो सरकार का विकास कार्य कुछ आप मेरे पीछे देख पा रहे हैं कि यहाँ पर जो गड्ढे बने हुए हैं ये कुछ पिछली सरकार का विकास कार्य है। पिछले काफ़ी समय से यहाँ पर ये जो गड्ढे हैं ये सेम टू सेम बने हुए हैं और लगातार प्रशासन से बार बार इनके बारे में शिकायतें की जा चुकी हैं, लेकिन उसके बावजूद भी कहीं पर भी कोई भी कार्रवाई नहीं होती है। अगर हम थोड़ा सा आपको यहाँ पर दिखाना चाहें तो यहाँ पर आपको हम दिखाएं, यहाँ जो पूरा का पूरा एक जगह बना रखी है जहाँ पर डिस्पोजेबल बोलते हैं इसको, और यहाँ पर पूरे शहर का जितना भी सिविर का गंदा पानी है वो यहाँ पर इकट्ठा होता है। और उसके बाद यहाँ से इस पाइपलाइन के थ्रू, मैं आप चाहूँगा कि कैमरामैन पाइपलाइन को भी यहाँ पर दिखाएं कि ये जो पाइपलाइन है, इस पाइपलाइन के थ्रू जो बाहर शहर से बाहर समसपुर में जो एसटीपी प्लांट लगाया गया है वहाँ तक पहुँचाया जा रहा है। जबकि जो इसके लिए जो सुविधा जो बनाई गई थी वो अंडरग्राउंड बड़ी बड़ी पाइपें डाल करके उनके थ्रू यहाँ से जो सारा गंदा पानी था वो निकाला जाना था, लेकिन पिछले काफ़ी समय से उनमें कहीं ना कहीं कोई खराबी है, वो चौक हो रखे हैं। लेकिन उसके बावजूद ये टेम्परेरी एक व्यवस्था यहाँ पर की गई है। यहाँ पर काफ़ी सारे लोग हैं जो आसपास के दुकानदार हैं, जो कॉलोनी वासी हैं, वो हमारे साथ यहाँ पर हैं और जो ये ऐसा जो सरकार का विकास कार्य है इसके बारे में पूरी की पूरी आप लोगों को जानकारी देंगे। जी भाई साहब, क्या नाम है अपना?
मेरा नाम पवन है।
पवन जी, क्या कुछ हालात हैं ये जो सरकार ने जो इतना बढ़िया विकास कार्य करवा रखा है?
यह आप देखने लाग रहे हो जी, ये उरे कोई विकास नहीं, कोई सुविधा नहीं, पानी गंदा भरा रहता है 24 घंटे और पानी खराब आओ लाइन में।
कितने समय से है ये प्रॉब्लम?
ये 3 साल से है।
3 साल से है।
हाँ, लाइन सारी ब्लॉक है नीचा से।
जबकि प्रशासन कह रहा है कि अभी थोड़े दिन से हुआ है, 10 महीने का अभी हमने पूछा अंदर तो वो कहते हैं 10 महीने।
ना ना ना, ये सीएम विंडो में लगाई हुई है, दुकानों में पानी भर जाता है, गंदा मच्छर है, बीमारी फैलने का डर है।
जी जी
ना ना कोई ग्राहक आता है, सुबह से शाम तक दुकानदार बैठ के अपने घर चले जाते हैं, कोई भी सुविधा नहीं है उरे।
जी। तो यहाँ पर देखिए दुकान है, मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे दुकानें भी दिखा देता हूँ। लोगों की यहाँ पर दुकानें हैं, दुकानों के पर जो दुकानदारी है वो बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। यहाँ और भी भाई हैं। जी भाई साहब, क्या नाम है अपना?
प्रदीप।
प्रदीप जी, क्या कुछ हालात हैं ये जो अभी इतने समय से?
बहुत बुरे हालात है जी, मुश्किल है यहाँ पे बैठना, क्योंकि बीमारी बढ़ती जा रही है, मच्छर बहुत बड़े बड़े हैं, हर जगह बीमारी है।
जी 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 जी।
एक बार मोटर चलवा दो पूरा भर जाएगा, यहाँ पे पानी आने जाने का रास्ता नहीं है।
पानी भी भर जाता है यहाँ।
हाँ, दुकानदारी खत्म है ये समझ लो। पानी भरेगा ग्राहक नहीं आएगा, कैसे करेंगे काम, कोई फायदा नहीं है यहाँ पे।
जी जी जी। तो यहाँ
और इनकी 3-4 बार ये सीएम विंडो पे लगा चुके हैं, उसके कागज भी है, फिर भी कोई समाधान नहीं हो रहा।
जी जी। तो यहाँ पर एक चीज़ आपको हम और भी बताना चाहेंगे, जो ये आप पीछे मेरे ये गड्ढा देख रहे हैं, ये मेन होल था, जो कि आज के दिन मेन होल तो है नहीं, ये सिर्फ एक गड्ढा बन के रह गया जिससे सिर्फ पानी बाहर निकलता है। और ऊपर से जो ये पाइपलाइन जो डाली गई है आधी बार तो ये भी लीक होती है और उसकी वजह से यहाँ पर काफ़ी सारा पानी भर जाता था। यहाँ पर और लोगों से भी जानते हैं जी भाई साहब, पानी भर जाता था सुनने में आया, लेकिन अभी जैसे इतना सारा रोड़ा मलबा जो डाल रखा है, क्या सरकार ने डलवाया या आप लोगों ने अपने आप डलवाया?
नहीं, हमने अपने पैसे से डलवाया है जी। गंदे पानी से गंदा पानी भर जाता है दुकानों के पास, उससे बचने के लिए मलबा डलवा दिया।
कारण क्या था ऐसा? तो सरकार ने इसके ऊपर कोई कार्रवाई करी?
कोई कार्रवाई नहीं करी जी।
सरकार बिल्कुल मौन है जी।
3 साल से चल रहा है ये, कोई नया काम नहीं है जी।
जी, आपके जो पार्षद हैं उनके से आपकी बातचीत हुई कभी?
पार्षद ने काफ़ी बार धरना प्रदर्शन कर लिए, लेकिन कोई सुनाई नहीं हुई जी।
पार्षद भी धरना प्रदर्शन कर चुके हैं और उसके बावजूद यहाँ पर कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। जी बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं आपने, शायद पहले भी खबरों में भी देखा होगा और हमारे चैनल के माध्यम से भी हमने आपको काफ़ी बार दिखा चुके हैं कि जो यहाँ के पार्षद हैं वो लगातार धरने पर भी बैठे हैं, लेकिन धरना जो है सिर्फ उनको आश्वासन दे करके उठा दिया जाता है, काम कुछ होता नहीं है। तो जी यहाँ पर जब पानी भरता है तो क्या ग्राहक आ पाता है?
ग्राहक कहाँ से आएगा जी? गंदे पानी में ग्राहक क्यों बढ़ेगा जी?
जी,
बिल्कुल गंदा पानी, बदबूदार, सारा दिन 24 घंटे बदबू आती है।
तो उसकी वजह से काफ़ी नुकसान होता होगा आपका।
ग्राहक आते ही नहीं जी, दुकानदारी बंद है।
कगार पे है जी, बिल्कुल बंद होने की कगार पे है।
तो यहाँ मैं भाई और बताना चाह रहे हैं, जी जी बताएं।
मैं जी कह रहा हूँ बिल्कुल काम बिल्कुल मंदी, पहले ही मंदी का दौर है और दुकान हमारी बंद होने के कगार पे है। इतना नुकसान, आर्थिक हानि हो रही है और सारे कानून व्यवस्था बिल्कुल मौन पड़ी है, सबको पता है। एक्शन एक्सी सब घूम के जा चुके हैं, कह रहे हैं कि भाई हम करेंगे करेंगे, बस आश्वासन के सिवा हमको कुछ नहीं मिल रहा है।
तो लगातार अब जैसे चुनाव भी यहाँ पर हुआ, चुनाव के दौरान नेता भी आए होंगे, नेताओं ने कुछ आश्वासन दिया है क्या?
नेताजी आश्वासन दे के गए हैं जी, अब देखो नए विधायक जी चुने गए हैं, वो देखो अब हम तो उन्हीं के ऊपर डिपेंड हैं, और तो सरकारी महकमा तो बिल्कुल मौन पड़ा है जी। बिल्कुल सरकार वही है जी, मगर सरकार वही है जी, बट जो विधायक आए हैं वो निर्दलीय आए हैं, तो वो जनता ने उतारा है, तो देखो वो कुछ ना कुछ करें तो, बट सरकार पे तो उम्मीद है नहीं जी, बस यूँ विधायक साहब पे हैं।
लेकिन सरकार तो अब भी वही है, क्योंकि उन्होंने भी उन्हीं को समर्थन दे दिया। जी
प्रशासन तो बिल्कुल मौन पड़ा है, जेई साहब हैं वो मतलब बिल्कुल ही ध्यान नहीं दे रहे। आते हैं भाई हाँ करेंगे करेंगे, फोटो खिंचवा के चले जाते हैं, कभी ये लाइन करेंगे कभी वो लाइन, और कुछ नहीं है।
जी,
काम व्यवस्था बिल्कुल ऐसे ही बनी हुई लगातार।
लगातार ऐसे ही बनी हुई है समस्या।
एक्शन आते हैं, बोलते हैं 10 दिन का टाइम दे दो, 10 दिन का टाइम देने के बाद उनका ट्रांसफर हो जाता है।
जी।
यहाँ फोटो खिंचवाते हैं, बड़े बड़े अधिकारी आते हैं और चले जाते हैं।
एक्सी भी आज के
दुकानों में पानी घुस जाता है, 2 रेफ्रिजरेटर तो मेरे खराब हो गए, वहाँ पे जल गए।
किस चीज़ की दुकान है आपकी?
होटल है मेरा, सोनी होटल है,
होटल है। तो खाना खाने तो लोग नहीं पहुंचते होंगे।
कहाँ पहुँच रहे हैं? यहाँ पे 2-2 फुट पानी चढ़ जाता है दुकानों के अंदर, और काउंटर वगैरह सब कुछ खराब हो गए, जल जाते हैं फ्रिज।
जी
तो
जी। तो जब भी प्रशासन के कोई भी अधिकारी आते हैं तो उनके द्वारा क्या कहा जाता है, कितना टाइम दिया जाता है आप लोगों को?
उनके द्वारा टाइम आ जाता है 15 दिन का, और 15 दिन बाद हम जब दोबारा कार्रवाई करते हैं तो वो कहते हैं जी वो तो ट्रांसफर होके चले गए, कोई और आएगा तब देंगे।
जी। तो दूसरे जो अधिकारी होते हैं वो कार्रवाई नहीं करते, मतलब कोई इसके ऊपर कार्रवाई नहीं है।
नहीं, कोई नहीं करता है, कोई कार्रवाई नहीं है।
कोई टेंडर लगने की बात हुई इसकी?
सिर्फ ये कहते हैं अगली टेंडर भी लगा है, कार्रवाई चालू करेंगे, लेकिन कोई नहीं। हमने सीएम विंडो तक एप्लीकेशन दे रखी है, सीएम विंडो में भी लगा रखी है, 3 साल हो गए हैं, 3 साल से यही बुरा हाल है।
जी जी
यहाँ खुद मिट्टी डलवा के रास्ता बनाया हुआ है, 4-5 बार तो बच्चे, स्कूल के बच्चे गिर जाते हैं इसके अंदर,
जी। आने जाने का रास्ता भी नहीं बचा हुआ है यहाँ।
नहीं, ये हमने खुद ने गिरवाया है।
ब्लॉक हो गया,
हमने सीएम विंडो पे अर्जी लगा रखी है, वहाँ पे बैठते नहीं है कर्मचारी।
जी जी
वहाँ पर हमने फोटो खींच रखी है यहाँ पे मोबाइल में, वो खाली है। जिस टाइम पे उनका वो प्रेजेंट टाइम है ना वहाँ पे बैठने का, वहाँ पे कुछ नहीं है, सिर्फ सीट खाली
जी
ऑफिस खाली मिलती है,
रहती है। जाते हैं तो ऐसे बोलते हैं उनसे बात करो, वो उनसे बात करते हुए बोलते हैं उनसे बात करो, आगे से आगे बताते रहे हैं।
अधिकारी
काम का कोई सोल्यूशन नहीं है वहाँ पर।
फोन भी नहीं उठा रहे अधिकारी तो।
भिवानी से
जी जी। ये भाई साहब को एक फोटो भी दिखा रहे हैं, जूम करके यहाँ पे देखेंगे, ये देखिए
ये देख लो जी सर ये पानी जो भरा हुआ है ये देख लो आप। ये 25 की मोटर, वैसे तकासुनी बातें करने के लिए कह रहे हैं कि भाई पानी नहीं निकलता, पानी नहीं निकलता, ये मैं पूरा प्रूफ दे रहा हूँ। ये पानी ये देखो ये निकल रहा है जी। ये मोटर ही 25 की चला रखी है इन्होंने, और ना तो 50 हॉर्स पावर की मोटर चलाते ही देख लें सारे रोड के ऊपर पानी हो जाएगा। ट्रैक्टर तो बात दूर की है, मोटरसाइकिल भी जो निकालता है ना वो भी सोचता है कि भाई कभी गड्ढे में पड़ ना जाऊँ।
जी। यहाँ पर एक बुजुर्ग भी हमारे साथ हैं, हम उनसे भी जानेंगे।
रास्ता बिल्कुल ही खत्म है जी।
जी अंकल जी, क्या कहोगे, जो हालात जो हैं ये कैसे हैं?
हालात बहुत ख़राब हैं जी। प्रशासन जो है इसकी तरफ कोई ध्यान नहीं दे रहा। 3-4 साल से मेरी ये दुकान है, काम पहले से आधे से भी कम हो गया है।
जी जी
ग्राहक यहाँ कोई आता नहीं है, खाली बैठे रहते हैं।
जी
वहाँ दफ्तर में या और कहीं शिकायत करने के लिए जाते हैं तो झूठा आश्वासन देते हैं, अभी करा अभी करा। एक ये पाइप है, गलत रास्ते से डालकर ऐसा कर दिया, यहाँ से निकलना, ये गली भी बंद हो गई थी।
जी
अब ये अपनी मिट्टी हमने डलवा के ये रास्ते बनाए हैं, ये दूर तक देखो आप, ये सब वहाँ से भी आगे तक पानी भरता था, तो ये दुकान में घुसने के लिए भी रास्ता नहीं था।
जी जी
तो ये अपने पैसों से ये रोडे मिट्टी गिरवा के दुकान में तो आ जाते हैं, लेकिन ग्राहक तो नहीं आते।
पहले हमारा आना भी मुश्किल था, अब ग्राहक कैसे आएगा यार? क्यों दुकानें बहुत हैं, वो तो और आगे से ले लेंगे।
मतलब नुकसान काफ़ी ज़्यादा हो रहा है।
नुकसान काफ़ी है जी, रोटी का चक्कर पड़ गया है।
अच्छा, अकेला प्रशासन ही इस तरफ ध्यान नहीं दे रहा है या नेता लोग जो आते हैं वो भी ध्यान नहीं देते हैं?
नेता तो बस क्या देंगे, प्रशासन नहीं दे तो नेता क्या देंगे। अगर नेता ध्यान दे तो काम भी हो जाए। वो भी सुस्त ना जी, बिल्कुल बेकार।
जो पहले पहले जो नेता थे किसी ने ध्यान नहीं दिया, तो अब जो नेता बने हैं क्या उनको कुछ नहीं?
हमारा एमएलए था ना यहाँ का, हमारा एमएलए वो अपोजिशन का था, उसकी बेचारे की चलती नहीं थी।
जी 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 जी
उसने एक दो बार जाम में भी हिस्सा लिया, लेकिन उसकी नहीं चले थी।
जी। तो अब क्या लगता है आपको कि आने वाले जो समय में कुछ, क्योंकि अब निर्दलीय विधायक हैं, जाहिर सी बात है सरकार में भी उन्होंने अपना हाथ रखा है, तो क्या हो सकता है?
हाँ हाँ, अब कुछ बदलाव आने की उम्मीद है, उम्मीद है।
अच्छा, तो क्या मिला जाएगा उनसे इस बारे में?
क्यों? और हाँ मिलेंगे, मिलेंगे, क्यों नहीं। ये थोड़ा सा इनका वो बन जाते हैं किस तरह के कैबिनेट वगैरह, जब मिलेंगे।
जी
हम तो बहुत दुखी हैं।
जी
3 साल पहले सीएम विंडो पर लगाई थी, उसका कोई जवाब नहीं है।
जी।
कई बार छोटे मोटे यहाँ रास्ते रोके हैं, कोई नहीं हुआ।
उसके बावजूद भी आज नहीं।
हाँ।
तो यहाँ पर देखिए बिल्कुल साफ साफ एक तरीके से बताया जा रहा है कि जितने भी जो कार्य हैं वो यहाँ पर रुके हुए हैं। और अभी देखिए हमारे साथ यहाँ पर एमसी जो हैं वार्ड के दिनेश जी, वो भी यहाँ पर बने हुए हैं हमारे साथ। हम उनसे भी ज़रा एक बार जानने की कोशिश करते हैं हालात क्या हैं। भाई साहब नमस्कार।
नमस्कार जी।
जी भाई साहब, आपके वार्ड में पहुँचे हैं, आपके वार्ड के जो विकास कार्य हैं वो दिखाने की कोशिश कर रहे थे, तो क्या कहेंगे ऐसे विकास कार्यों के ऊपर?
ऐसा है जी, विकास कार्य न हो करके ये हमारा दुर्भाग्य है। पिछले 4 साल से लगातार जन स्वास्थ्य विभाग को, एक्सीएन साहब को और एससी साहब को, मार्केट के जितने भी हमारे दुकानदार भाई हैं और पार्षद मैं भी और पार्षद साथी भी, हमारे व्यापार मंडल के प्रधान संजय चपारिया जी, रविंद्र गुप्ता जी भी लगातार बार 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 उनको हम इस समस्या से अवगत कराते रहे हैं। लेकिन ये भी एक बड़ी विडंबना है कि लगभग करीब 30 के करीब इसमें सीएम विंडो लगी हुई हैं, जिनका अब तक कोई समाधान नहीं हुआ है।
30 सीएम विंडो लगी है और उनका अभी तक समाधान नहीं है। तो सीएम विंडो पे तो कहते हैं कि जल्दी से जल्दी समाधान होता है।
देखिए ऐसा है, इनकी कथनी और करनी में फ़र्क है।
अच्छा।
ठीक है जी। सीएम विंडो का तुरंत समाधान अगर होता हो तो यहाँ आप देखोगे कि आरओबी के साथ में कम से कम भी 50 दुकानें एक रो में एक लाइन में है, और जिसमें से 20 के लगभग दुकानें इस काम से, इस समस्या से प्रभावित होकर और अपना स्टर डाउन करके बंद करके यहाँ से पलायन कर चुके हैं, जा चुके हैं। क्योंकि यहाँ इतना भयंकर माहौल जो है सीवरेज की दुर्व्यवस्था का है कि वहाँ लोग बैठ नहीं सकते। बैठने की तो आप छोड़िए, यहाँ से अगर कोई आम नागरिक गुजरता है तो वो बड़ी समस्या का सामना करना पड़ता है। दूसरी बात, ये जो रास्ता है, जितने भी आपके जितने भी आपके जिला चरखी दादरी के स्कूल और कॉलेजेज हैं वो सारे इसी रास्ते के ऊपर है, मात्र 500 मीटर दूरी पर आपके कॉलेज हैं, वो सारी चीज़ें हैं।
जी जी
तो सरकार को चाहिए था कि तुरंत प्रभाव से इस समस्या का समाधान करवाना चाहिए। वो इसलिए नहीं कि किसी एक वार्ड की समस्या है, वो इसलिए करवाना चाहिए था क्योंकि ये जो लाइन है ये कम से कम आधे शहर का डस्ट वाटर सीवरेज का लेके यहाँ से चलती है और 1-2 दिन की या मात्र 10-15 दिन की समस्या हो तो जैसे तैसे हमारे दुकानदार भाई हम सब काम चला ले।
जी जी।
लगातार 4 वर्ष से ये समस्या ज्यों की त्यों बनी हुई है। इसका आज तक
कारण क्या मानते हैं कि ऐसी समस्या क्यों बनी हुई है?
कारण हम अपनी नज़र में अगर देखें तो इसका कारण हम ये समझते हैं कि पिछले 3 साल से ये जो STP Delhi bypass की जो मेन लाइन, इसकी सफाई नहीं हुई।
सर नाकारा है।
अफसरों ने इस चीज़ के ऊपर कोई ध्यान नहीं दिया, नहीं तो इसकी जो है बॉकेट मशीन के द्वारा मैन होल जो सीवरेज के होते हैं उनकी सफाई कराई जाती है ताकि उनकी सिल्ट समय पर निकाली जा सके, मानसून आने से पहले सफाई हो तो पानी जो है आगे दिल्ली बाईपास तक पहुंचे।
जी जी
तो सफाई टाइम पर न होने की वजह से सीवरेज के जो मैन होल हैं उनमें सिल्ट इतनी जमी हुई है कि पानी आगे जा नहीं पाता। उसकी वजह से हमारे यहाँ तिकोना पार्क के यहाँ जो है पानी ऊपर आ जाता है और ओवरफ्लो होकर यहाँ निकलता रहता है।
जी।
तो इसका मेन कारण यही है कि मेन लाइन की इन्होंने सफाई नहीं कराई। उस सफाई न कराने की वजह से यहाँ तिकोना पार्क के पास आसपास जितना भी एरिया है ये सारा एरिया प्रभावित है। बहुत भयंकर जो है इससे बीमारियाँ।
इसको देखते हुए काफ़ी बार आप लोग आंदोलन कर चुके हैं, भूख हड़ताल पर बैठ चुके हैं, तो उसके बावजूद भी काम नहीं हुआ, क्या कारण है? इतना सब कुछ कर चुके हैं और उसके बावजूद प्रशासन नहीं सुन रहा है।
देखिए, भारत पूरी दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है। इसमें अपनी बात को मनवाने के लिए आप धरने प्रदर्शन कर सकते हो, शांति प्रिय जो है रोड शो निकाल सकते हो। अपने आप और सारे समाज को और दुकानदार भाइयों को साथ लेकर के संबंधित विभाग के वहाँ जो है ना धरना और भूख हड़ताल पे बैठ सकते हो, आपका लोकतांत्रिक अधिकार है। लेकिन ये काम करना और समस्याओं का निदान करना प्रशासन का कार्य होता है, सरकार का काम होता है।
जी
हमारा काम पब्लिक का और पार्षदों का या सामाजिक संगठनों का काम होता है संबंधित समस्या को संबंधित विभाग को बताना और उसको चेताना कि आपके विभाग की वजह से यहाँ इस पॉइंट के ऊपर ये परेशानी हो रही है, तो उसका समाधान देखो सरकार ने करना है, प्रशासन ने करना है।
जी जी।
अब लगातार 4 वर्ष से धरने प्रदर्शन हमने करे हैं, भूख हड़ताल पर भी बैठे हैं, दुकानदार भाइयों ने यहाँ रोड जाम भी करे हैं, बार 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 सीएम विंडो भी लगाई गई है। तो मैं समझता हूँ या तो सरकार इस काम को करना नहीं चाहती, समस्या को दुरुस्त नहीं करना चाहती, या उसने इस काम को कर, या फिर कोई इसकी जो है निजी ऐसी कोई होगी कि भाई नहीं इस समस्या को हमने रखना ही है, या आगे वोट किस नाम पर मांगेंगे कि जी आपकी ये समस्या दूर करेंगे आप वोट दो। ये देखो ये उनका स्वयं का मानना है।
क्या आपकी बार मांगने आए इस समस्या को लेकर के वोट?
ऐसा है जी, इस समस्या को लेकर के वोट मांगने आए होते तो वो हम पब्लिक ने उनको पहले बता दिया था कि हमारी प्रमुखता से एक ही मांग है, सड़क बने ना बने, हमारी सीवरेज की समस्या आप दूर कर दो, हम आपके साथ हैं।
जी।
तो वोट मांगने तो आया है, लेकिन आप देखते हो ना उसका रिजल्ट क्या रहा। पब्लिक ने अपना मन बना लिया था कि इस सरकार को हमने पर्ची नहीं देनी है, क्योंकि उन्होंने पब्लिक की जनहित की जो समस्या है उनका निदान नहीं कराया।
जी।
तो उसकी वजह से जो है आज हमारी ये सबसे बड़ी पीड़ा रही है, परेशानी रही है कि बार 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 जन स्वास्थ्य विभाग को इस बारे में चेताया गया है, लेकिन उन्होंने हमारी नहीं सुनी।
तो क्या माना जाए, सरकार और प्रशासन यहाँ पर नाकारा साबित हो रहे हैं?
देखो ऐसा है, हमारे मानने न मानने से कुछ नहीं होता, जो समस्या है वो आपके सामने है, ठीक है जी, आप देख सकते हो। इसको नाकारा ही हम कह सकते हैं कि एक 5 साल का कार्यकाल ये पूरा कर चुके हैं, 4 साल से लगातार ये समस्या है। अभी देखो आप, क्या 4 साल में भी एक आप मात्र 100 मीटर की समस्या का निदान नहीं कर सकते हो आप पूरे शहर को कैसे?
अब तो दोबारा भी सरकार बन गई है, यहाँ के भी जो अब एमएलए हैं वो भी अब सरकार में हैं। पिछले बार तो कह देते थे कि विपक्ष के एमएलए हैं, तो अब की बार क्या लगता है कि कहीं पर काम हो पाएगा?
देखिए, परिवर्तन प्रकृति का नियम है। पिछली बार बीजेपी ने सरकार बनाई थी, अपने एक तरफा बहुमत से सरकार बनाई थी। अब की बार क्या है कि इनकी सीटों की कमी पड़ी है। 10 सीटें जो है ना जजपा की मिला करके और निर्दलीय विधायकों के समर्थन से इनकी सरकार बनी है। तो अब तो हम भी ये समझते हैं कि दो दो पार्टियों से मिल करके सरकार बनी है और निर्दलीय जो विधायक है उनका भी समर्थन है, तो दबाव के चलते और कुछ ना तो दबाव के चलते काम करना पड़ेगा, निस्संदेह काम जी बिल्कुल काम आएगी।
मतलब दबाव की राजनीति कहीं ना कहीं काम आएगी।
और दबाव की राजनीति के चलते काम करना पड़ेगा और काम करना पड़ेगा क्योंकि लोगों की जनहित की समस्या है। आप इतने लंबे समय से आप इनको इग्नोर नहीं कर सकते। महीने 2 महीने 6 महीने साल भर आप कर सकते हो, लेकिन आपने दोबारा सत्ता में आना है, ठीक है। अब तो जजपा के गठबंधन से आप सरकार में आ गए, आपने सरकार बना ली, कोई निसंदेह बना ली, लेकिन ऐसा नहीं है कि ये समस्या आप जो कि तो छोड़ दोगे ना, तो मैं समझता हूँ कि आप 40 आई है इनकी, आगे हो सकता है इनकी 30 भी ना आए।
जी। तो यहाँ पर एक चीज़ और भी जानना चाहूँगा, अगर अब भी काम नहीं होता है तो आगे क्या किया जाएगा?
ऐसा है जी, आपको पहले भी बताया था, एक बार फिर बताता हूँ, अब भी काम नहीं होता है तो पब्लिक क्या करेगी? पब्लिक के हाथ में एक ही चीज़ है, अपने मत का अधिकार, सत्ता परिवर्तन कर देगी।
तब तो 5 साल के लिए रुक गए, 5 साल तक क्या इसी तरह से परेशान होंगे?
देखिए, पब्लिक यहाँ शहर की पब्लिक इतनी, भाजपा के शासनकाल से पब्लिक इतनी परेशान थी। यहाँ आप देख सकते हो बीजेपी की एक जो सेलिब्रिटी बबीता फोगाट जी ने चुनाव यहाँ बीजेपी की सीट के ऊपर लड़ा था और पब्लिक भाजपा की वजह से परेशान थी, न कि बबीता फोगाट जी की वजह से, ठीक है। उसकी वजह से उसके हालात ऐसे बने कि एक निर्दलीय प्रत्याशी को इतने भारी मतों से पब्लिक ने जीता है। वो इसीलिए जीता है क्योंकि भाजपा के प्रत्याशी को वो यहाँ वोट नहीं देना चाहती थी, क्योंकि उनसे लोग परेशान, उनने काम नहीं करे टाइम पे। तो यही होगा, अगर अब भी सरकार काम नहीं करती है तो ये आप सोच के चलो कि आने वाले 5 साल के बाद जो रिजल्ट होगा उसमें भाजपा जो है यहाँ सत्ताधीन नहीं होगी, कोई दूसरा विपक्षी दल ही यहाँ सरकार बनाएगा।
जी, तो यहाँ पर देखिए बिल्कुल साफ साफ कहा जा रहा है कि जो लोग हैं वो काफ़ी हद तक परेशान हो चुके हैं। और एक बार फिर से हम आपको फाइनली ये एक बार दोबारा दिखाना चाहेंगे कि यहाँ से जो पीछे डिस्पोजेबल प्लांट है, यहाँ से पूरा बड़ा एक पाइप आता है, लगभग 24 इंच का वहाँ पे पाइप है और आगे और भी ज़्यादा बड़ा पाइप यहाँ पर लगाया गया है, लेकिन पूरा का पूरा जो पाइप है वो सारा का सारा चोक हो चुका है, जिसकी वजह से जो समस्या है वो यहाँ पर बनती जा रही है।
यहाँ पे सर जी मतलब जो पब्लिक हेल्थ डिपार्टमेंट के अंदर जो भी मतलब सीवरेज व्यवस्था गया, जो भी पेयजल व्यवस्था, वो सारा काम इस डिपार्टमेंट के अंडर में आता है। और यहाँ पे मतलब शहर का जो पानी, गंदा सीवरेज का जो पानी वो यहाँ पे आता है और यहाँ से वो जो आगे प्लांट है वहाँ पे ट्रांसफ़र किया जाता है।
STP plant पे।
हाँ, STP plant पे समसपुर जहाँ पे।
तो अभी ये जो लाइन जो लगा रखी है कितने समय से लगी हुई है?
ये करीबन करीबन इसको 10 महीने हो चुके हैं, 10 महीने से ये चली हुई है। अभी काम फिलहाल हुए नहीं है, लोग भी काफ़ी परेशान हो चुके हैं। कई बार SC साहब और एक्शन साहब ने भी आके आश्वासन दिया है, तो अभी तक तो मतलब ये बोले थे कि आचार संहिता वगैरह उसके बाद काम शुरू होगा, तो देखो अब कब तक होता है।
तो ये जो लाइन है, ये जो नीचे जो ख़राब जो है, उसको मतलब ठीक करने का कोई आगे कुछ प्लान होगा?
हाँ हाँ, उसी को ठीक करने का आश्वासन दिया गया है। ये इसीलिए टेम्प्रेरी जो लाइन आप देख रहे होंगे दिखाई दे रही है, ये इसीलिए बिछाई गई थी कि ताकि नीचे की जो लाइन है उसको ठीक किया जा सके, सफाई की जा सके।
तो हर रोज़ लगभग कितना यहाँ से जो गंदा पानी है वो ट्रांसफ़र किया?
हम मतलब ये जो मोटर वगैरह है वो तो पूरा दिन चलती ही रहती हैं, तो उसमें ये नहीं बता सकते भाई कितना जा रहा है, यानी कि वो तो 24 घंटे चलती रहती है मोटर वगैरह।
तो बाहर जो लोग हैं वो काफ़ी परेशान हैं।
हाँ, वो काफ़ी परेशानी से मतलब वो काफ़ी बार उन्होंने शिकायत भी की है, वो ऑफिस में जाके धरना भी दे चुके हैं, लेकिन ये जो समस्या जो कि तस की मस बनी हुई है।
तो अब जैसे कि लोगों के द्वारा भी कहा जा रहा है कि कहीं ना कहीं अब शायद समस्या का समाधान हो जाए, नए MLA बने हैं, सरकार में भी साझा है, तो कहीं ना कहीं हो सकता है। लेकिन पिछली सरकार का अगर हम आपको कहें तो ये विकास कार्य है जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं, और लगातार जो ऐसे विकास कार्य जो है ना वो हम आपको बार बार दिखाते रहेंगे। जब तक सरकार और प्रशासन उन कामों को नहीं करती है तब तक ये जो ऐसे विकास कार्य हैं, जाहिर सी बात आप कहेंगे कि मैं आपको बार बार विकास कार्य बता रहा हूँ और ये विकास कार्य कहाँ है, ये तो विकास कार्य है ही नहीं। तो हम प्रशासन को और सरकार को भी ये कहना चाह रहे हैं, ऐसे विकास कार्यों से ना प्रशासन चल सकता ना सरकार चल सकती। यहाँ पर प्रशासन और सरकार को चाहिए कि लोगों की सेवा के लिए आप आए हैं तो कम से कम वो जो सेवा जो है वो आप यहाँ पर करें। तो लगातार हम आपको इसी तरह की समस्याओं के ऊपर आपको बना करके रखेंगे और ऐसे जो कहने सरकार के विकास कार्य हैं जो पिछली सरकार के हैं कि देखते हैं कि अब की बार सरकार क्या करती है, इन पे बनाए रखेंगे। आप हमारे चैनल के साथ लगातार जुड़े रहिए, देखते रहिए VTS live news. मैं सोमेश ढाका, कैमरामैन जतिन के साथ।